A very good evening to all of you. My name is Anoop Upadhyay. आज हम सभी लोग एक नए एक्ट को डील करने आ ही गए। जैसा कि मैंने आप सभी को कहा था कि hindu law को डील करूंगा दोस्तों, तो आज से हम लोग hindu law को बेसिक कॉन्सेप्ट कह सकते हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं नील बटा सन्नाटा जीरो से स्टार्ट करेंगे। अगर कोई किसी को कुछ भी नहीं आता है तो इस क्लास से वो स्टार्ट कर सकता है। सो, क्या मैं सभी को ऑडिबल एंड परफेक्टली विजिबल हूं? एक बार बता दीजिए ताकि मैं क्लास को स्टार्ट कर सकूं। यस, मैं anoop upadhyay आप सभी को एक बार जय हिंद एंड जय भारत करता हूं साथियों। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस लेक्चर को। सबसे पहले आज हम लोग जो डील करने वाले हैं वह टॉपिक है hindu law से संबंधित, और hindu law के भी अंदर कौन सा टॉपिक लेकर आए हैं साथियों, तो आपको पता चलेगा। hindu law के अंदर सबसे पहले हम Sources को डील करेंगे। Sources का मतलब क्या होता है? स्रोत। Sources का मतलब क्या होता है दोस्तों? स्रोत। मतलब हमारा hindu law जो है उसका निर्माण कैसे हुआ, आखिर hindu law क्या प्योर कानून है? क्या ये ब्रिटिशर्स के द्वारा दिया गया कानून है? नहीं साथियों, नहीं। ये इकलौता ऐसा कानून है जहां अंग्रेज अपना हाथ नहीं लगा पाए। ये तो हमारा अपना कानून है। तो आज हम पढ़ेंगे Sources, और उसके बाद दूसरा टॉपिक होने वाला है schools of hindu law. तो चलिए रेडी हो जाइएगा मेरे साथ। आपको सभी को देखो कुछ लाइंस में बोल भी दूंगा जो टाइप नहीं हो पाई, अभी टाइपिंग में ही था सारा मैटर, थोड़ा बहुत अगर दिक्कत हो त्रुटि हो तो उसको सुधारते हुए चलेंगे, राइट। तो देखिए फैमिली लॉ मतलब हिंदू लॉज, फैमिली लॉ ही होता है hindu law. तो फैमिली लॉ में hindu law हो गया, पर्सनल लॉ हो गया, क्रिश्चियन लॉज हो गए, बट हमारा आज जो टॉपिक है that is Hindu laws में हिंदू लॉज जो कि एक फैमिली लॉ है, ठीक है। पहला ही प्रश्न एग्जाम में प्री में पूछा गया था कि यह एक कौन सा लॉ है, Hindu law is a Hindu law is a, तो आपको आंसर देना it is a personal law. यह एक व्यक्तिक कानून है, व्यक्तिक विधि है, ठीक है, यह एक व्यक्तिक विधि है। Under the Constitution of India all aspect of family law are providing in concurrent list. फिर से प्री का एक प्रश्न आता है, जैसे जैसे मैं आपको कंटेंट दूंगा वैसे ही वैसे आपको ये याद रखना है, क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है, ऑलवेज टारगेट स्टडी करनी चाहिए, ठीक है। जैसे जैसे हम पढ़ेंगे हमारे प्री के क्वेश्चंस भी क्लियर होंगे, फिर हम मेंस के भी क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। चलिए, तो हमारा लॉ कौन सा है? hindu law एक पर्सनल लॉ है। और इसके अलावा अगर hindu law की बात करें तो hindu law के बारे में जो लिस्ट है वो कौन सी जुड़ी हुई है? तो hindu law का जो लिस्ट है वह है कॉन्करेंट लिस्ट, जिसको हम सभी क्या कहते हैं? वेरी गुड, समवर्ती सूची। तीन सूचियां होती हैं दोस्तों, एक तो कौन सी होती है, union list, state list and concurrent list. Article number two forty six, यहां पर आप जाके जब देखेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा एक कॉन्करेंट लिस्ट। शेड्यूल नंबर कौन सा, शेड्यूल नंबर सेवन के अंदर तीन लिस्ट बने हुए हैं, उसमें से कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर इसके सारे एस्पेक्ट कवर होते हैं। I hope सभी सभी को समझ में आ गया है। अब देखिए तीसरा पॉइंट इसका क्या कह रहा है, Hindu law is considered to be of divine origin. अगर बात करें कि इसका ओरिजिन कहां से है, तो इसका भगवान, मतलब मतलब hindu law में हम जो भी पढ़ेंगे ना, सब भगवान को केंद्रित करते हुए फिर आगे बढ़ेंगे। पहले हम देवी देवताओं से आगे बढ़ते हुए फिर कानून में घुस जाएंगे। तो कहने का मतलब हिंदू विधि को दैवी उत्पत्ति माना जाता है। It is to be considered as divine origin. Yes और नो? अरे भाई समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार थोड़ा सा एनर्जी दिखाओ और खटाखट थम्स अप कर दो और कमेंट भी कर दो, मुझे दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, लेकिन मुझे सब लोग सुस्त लग रहे हैं। देखिए जी, एनर्जी उधर से रहेगी तो इधर से भी आएगी, it's a two way process, समझे बात को। तो Hindu law is considered to be of divine origin. इसके अलावा मैं आपको बता दूं, hindu law डिवाइन ओरिजिन है, ठीक है, लेकिन hindu law आया कहां से साथियों? तो आप सभी को बताऊं, हमारे यहां जो साधु संत थे ना, हमारे यहां के जो साधु संत थे वो लोग कैसे थे पता है आपको? वो लोग दिन भर ओम नमः शिवाय, मतलब समझ रहे हो, इतने जोरदार थे, हजारों साल, पांच सौ साल, सौ साल, जितने साल वो जीवित है वो मंत्रों में लगा देते थे। तो उनका जो, वो संत कहलाते थे, उनका जो कनेक्शन है सीधा भगवान से हो जाता था। यस और नो? मतलब वो डायरेक्ट कनेक्शन में आ जाते थे गॉड के, और वो कुछ बातें गॉड से भी कर लेते थे, भगवान से भी कर लेते थे, ऐसा धारणा है। देखिए, Hindu law was revealed to be sages who had attained great spiritual heights and they were in communication with supreme power, that is God. मतलब वो लोग जो थे, हमारे यहाँ के संत जो थे, साधु थे, वो लोग सीधा किसके किसके कनेक्शन में आ गए थे? कनेक्शन विद सुप्रीम पावर, जिसको हम क्या कहते हैं? भगवान। जय श्री राम बोलिए सभी लोग साथ में, क्योंकि गॉड की बात आई है। ओके, तो जो साधु संत थे, डायरेक्ट कनेक्शन, काश हम लोग का भी हो जाए, यस और नो? लेकिन हम लोग का डायरेक्ट कनेक्शन हो गया ना, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एक बार पूरा सोना पड़ेगा। नहीं नहीं नहीं, अभी हम लोग डायरेक्ट कनेक्शन में नहीं जाना चाहते हैं, अभी तो हमको जीना है, मुझे अभी जीना है, किसके लिए? judiciary के लिए। फिर सोचेंगे इसके बारे में। चलिए आगे की बात, आगे की बात देखिएगा। हिंदू विधि उन संतों के लिए प्रकट हुआ था जिन्होंने महान आध्यात्मिक ऊंचाई को प्राप्त किया और वे सर्वोच्च शक्ति यानी भगवान के साथ संचार में थे।
वाकई में अगर हम लोग देखें तो सनातन धर्म या हिंदू धर्म अगर जो बात करें तो वाकई में ऐसे ऐसे साधु, ऐसे ऐसे संत हैं जिन्होंने एक जगह पर बैठ के ऐसे ऐसे पूजा पाठ किए हैं, यज्ञ किए हैं कि वे डायरेक्ट कांटेक्ट में आए हैं। ऐसी मानना, ऐसे विचार हैं, उन विचारों पर ही हमारा hindu law आगे बढ़ा है। ओके, अब आगे की बात देखिए, हिंदू विधि का जो इतिहास है, hindu law का जो इतिहास है, वह लॉ जो बना है वो पांच से छह हजार वर्षों, पांच हजार से छह हजार वर्षों पूर्व का है। मतलब पांच से छह हजार पूर्व से जो कुछ भी चीजें चली आई उसको लेते हुए hindu law बन के आपके सामने प्रदर्शित है। आगे की बात देखिएगा, लेकिन कुछ बातें और हैं, यहां तक सभी को क्लियर हो गया हो तो मैं आगे बढ़ूं दोस्तों। अब देखिए sources of hindu law की बात कर लेते हैं दोस्तों। क्या बोल रहा हूं मैं, sources of hindu law की अगर बात करें तो कितने स्रोत हैं देखिएगा। स्रोतों की बात की जाए तो how many sources are there, तो ऐसे नहीं पढ़ेंगे, पहले ये पढ़ेंगे Sources होते क्या है। ये भी भाई अपन पढ़ रहे हैं sources of Hindu law, but we we have to conclude that what is source. आखिर सोर्स क्या है, अगर हमें ये पता चल गया सोर्स का मतलब ये होता है तो हम और अच्छा समझ पाएंगे। देखिए, sources means the point from any the point from any law has originated. स्रोतों का अर्थ स्रोतों का अर्थ उस बिंदु से है जहां से कोई कानून उत्पन्न हुआ है। तो ऐसा पॉइंट जहां से लॉ का जन्म हुआ है, वह जन्म, वह पॉइंट क्या कहलाता है, Sources. इसलिए Sources इंपॉर्टेंट है। यस और नो? हमें लॉ का अगर इंटरप्रिटेशन करना है तो हमें Sources को ध्यान में रखना ही होगा। यस और नो? बिल्कुल हमें Sources को ध्यान में रखना ही होगा। आगे की बात सुनिएगा, जो sources of law होता है which enables to interpret the law, मतलब कानून का स्रोत एक आधार है जो कि न्यायालय को कानून के निर्वचन में सहायक होता है। लेकिन इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स हो सकते हैं क्या sources of hindu law के। पहला तो मैंने आप सभी को क्या बताया कि ये क्या है, जहां से लॉ की उत्पत्ति होती है उसे सोर्स कहते हैं, from where the law has originated. दूसरा मैंने आप सभी को बताया कि यह इंटरप्रिटेशन में सबसे ज्यादा यूजफुल होता है। आज भी अगर सुप्रीम कोर्ट को कोई इंटरप्रिटेशन करना है तो Sources का हेल्प लेते हैं। आखिर hindu law किस पर बेस्ड है, पहले नींव को देखा जाता है। फिर इसके बाद देखिएगा, इसमें मैं आप सभी को कुछ पॉइंट्स बोल देता हूं, आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। टाइप नहीं हो पाया तो मैं बोल के बता देता हूं, फिर उसके आगे सारे पॉइंट टाइप्ड हैं। देखिए, it is a method by which rules are discovered, ठीक है, और क्रिएटेड। मतलब लिख लीजिए, it is a rules, यह क्या होते हैं, these are the rules या it is the rules, या it is the rules, या these are the rules, जिनको रूल्स मतलब जो Sources Sources से निर्माण हुआ है रूल्स का, डिस्कवर्ड, इनको डिस्कवर्ड किया गया है या फिर इनको क्या किया गया है, क्रिएटेड किया गया है। मतलब जिनको खोजा गया है नियमों को, वह कहां से खोजा गया है, Sources से। यस और नो? भाई जो नियम कानून है, हिंदी भी तो बोल रहा हूं भाई, हाँ हिंदी भी तो बोल रहा हूं, देखिए ना खोजा गया है, अब अब कैसे बोलूं, इससे ज्यादा हिंदी की उम्मीद करते हैं यार, ठीक है। मतलब sources of hindu law क्या है, Sources एक तरीका है जिसमें जिसके द्वारा नियमों को खोजा या फिर निर्माण किया जाता है, ठीक है, नियमों को खोजा या उनका निर्माण किया जाता है। I hope इतनी हिंदी चलेगी, इतनी हिंदी चलेगी दोस्तों, या इससे भी ज्यादा हिंदी चाहिए, ठीक है। वैसे भी हिंदी मीडियम के सारे स्टूडेंट्स सोचते हैं कि ऐसे ही पढ़ाया जाए, बट मैं पूरी हिंदी पढ़ाऊंगा, निश्चिंत रहिए, ठीक है। अच्छा, अगर मैं बोलूं सभी को कि इतना तो पता चल गया सोर्स का मतलब क्या है, it means any the point from where any law has originated, interpretation में काम आता है। तीसरा, इसे डिस्कवर्ड या क्रिएट किया गया है। अब देखो मेरी बात को थोड़ा सा टॉपिक से हट के समझते हैं चीजों को, थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा टॉपिक से हट के भी चलते हैं। संस्कृत की बात करी है तो संस्कृत की बात करी तो हिंदी पढ़ाऊंगा। चलो हिंदी अपन पढ़ते कि नहीं, हिंदी हमारा एक सब्जेक्ट है दोस्तों। थोड़ा सा नॉलेज के लिए ऐसी वाइड करने के लिए थोड़ा सा एक मिनट ले रहा हूं आप सभी का। जो जो हिंदी है वह फारसी, पारसी या ईरानी भाषा का शब्द है। अरे हिंदी पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो जी? हिंदी पढ़े हो ना सब लोग? तो वो कहाँ का शब्द है Hindi? Hindi is not an Indian word, ये हमारा वर्ड नहीं है। देखो मैं वापस बोल देता हूं, जो हमारा हिंदू शब्द है, जो हमारा शब्द क्या है, हिंदू, ये हमारे देश का शब्द ही नहीं है, ये तो फॉरेन वर्ड है। ये तो कौन सा है, फॉरेन वर्ड है, मतलब यह विदेशी शब्द है। इसको और क्या कह सकते हो, यह एक विदेशी, यह एक विदेशी शब्द है। यस और नो, यह एक विदेशी शब्द है। अब सबको समझ में आ रहा है, देसी और विदेशी, तो यह विदेशी शब्द है हिंदू। अब हिंदू किसने बोला? ये जो ईरान वाले थे, हाँ good evening to all of you, हाँ जो ये ईरान वाले थे ना दोस्तों, इनको बोलना नहीं आते, तुतलाते थे। ये कैसे बोलते थे, जैसे अब जब इनको ह बोलना है तो ह कहेंगे, हे तो कहेंगे ह नहीं कह पाते थे, वो क्या कहते थे, ह की जगह स की जगह ह कह देते थे। जैसे सिंधु नदी है, हम लोग सिंधु नदी के किनारे बसे हुए ईरानियों के हिसाब से, तो जैसे ईरानी लोगों का उच्चारण इस प्रकार से होता था, स को वो क्या बोलते थे, ह, समझ रहे हो। सरकार बोलना है तो ईरानी कैसे बोलेगा, हरकार, कैसे बोलेगा, हरकार। क्यों? क्योंकि वो स का उच्चारण ह करते थे। इसी तरह से सिंधु, सिंधु को वो क्या कहते थे, हिंदू।
समझे कि नहीं समझे? देखो हम लोग जो थे, सबसे प्राचीन नदी सिंधु नदी कहते हैं, ईरान के पास थी ये। तो हम लोग सिंधु नदी के किनारे से इस तरह से पूरे लोग बसते चले आए। तो वो लोग बेचारे क्या कहते थे, वो लोग तुतलाते थे, वो कहते थे सिंधु नदी को क्या कहते थे, हिंदू नदी। अब जैसे स को वो ह बोलते हैं, तो जहां जहां स है वहां ह बोलेंगे। यस और नो? I hope आप समझ गए होंगे। तो सिंधु को क्या बोलेंगे, हिंदू। और ध को ये क्या बोलते थे, चाहे त हो चाहे कुछ भी हो, उसको त और थ को ये त ही बोलते थे, इनके अंदर भेद नहीं होता था। द और ध को ये द ही पढ़ते थे, ठीक है। द से दंगा कह दो या ध से धंधा कह दो, ये धंधा को भी दंगा ही पढ़ेंगे और दंगा को भी दंगा, समझ रहे हो। प और फ को ये प ही पढ़ते थे, फ नहीं बोल पाते थे। तो ये वाले अक्षर तो ये जिंदगी में नहीं बोल पाए, है ना। I hope you got my point. अब देखिए इसी तरह से सिंधु को ये ह बोलते थे, हिंदू वर्ड का निर्माण हुआ। और हिंदू में ई लग गया, जैसे अपन बोलते हैं ना, जैसे अपन बोलते हैं लैपटॉप, लैपटॉप को कैसे बोलते हैं, लैपी, यस और नो। पर्सनल कंप्यूटर को पीसी, यस और नो, ऐसे हम लोग बोलते हैं। फेसबुक को क्या बोलते हैं, एफ बी, इंस्टा। ऐसे ये लोग क्या करते हैं, हिंदू को ई लगा देते थे। हिंदू ई से हिंदवी रूढ़ होकर हिंदी हो गई, यस और नो। बड़ी ई आई, इसके बाद एक और लगा दिया हिंदू, हिंदू बोलते थे, हिंदू का हिंदू। अब आगे चलिए, सिंधु नदी के पास का स्थान हिंदुस्तान कहलाया। देखो जो सिंधु नदी के पास लोग रहते थे उन्हीं लोगों को क्या बोला, ये लोग कैसे बोलेंगे, स को ह, तो सिंधु स्थान की जगह इन्होंने क्या बोल दिया, हिंदुस्तान। थ को ये क्या बोलते थे, त, तो थ की जगह ये त हो गया और स की जगह ह हो गया, तो हमारा देश कहलाया हिंदुस्तान। यस और नो। तो हम आज हिंदुस्तान के लोग कैसे हैं बताइए। इस तरह से हिंदू आए और इसी तरह से हिंदुस्तान का निर्माण हुआ। यस और नो। चलिए, कुछ नहीं है मुकेश देवी, इसको क्या करोगी समझ के, हिंदू कैसे आया यही बता रहा हूं। तो ईरानी लोग ह को स बोलते थे, इसीलिए हिंदू जो है, जो हिंदू वर्ड है सिंधु से वर्ड आया है हिंदू। तो सिंधु शब्द जो था, समझिएगा, मैं भी भूल जाऊंगा, इतनी हिंदी नहीं आती, बड़ी मुश्किल से लिखवा के लाया हूं, है ना दोस्तों, समझो बात को, मेरे को इतना हिंदी नहीं आएगी लिखने। ये देखो सिंधु लिखा हुआ है, यहां सुन लो, देख देख के लिख देता हूं। सिंधु को स को ह बोलते थे ईरानी लोग, इसलिए सिंधु को इन्होंने हिंदू प्रोनाउंसिएशन किया, इस वजह से इस वजह से हिंदू शब्द की उत्पत्ति हुई। अब मैं बता रहा हूं जो आपके मेंस एग्जाम में काम आता है, प्री प्लस मेंस, ऐसे लोग लिखते हैं, बट मेरा तरीका अलग है, मैं लिखता हूं मेंस प्लस प्री। मेंस का ये अच्छा क्वेश्चन, बिहार का फेवरेट क्वेश्चन है, पता नहीं क्यों हर दो चार साल में एक बार पूछ लेते हैं। Sources of Hindu law, Hindu कानून के स्रोत। तो देखिए मैं बताना चाहूंगा, हिंदू जो कानून होता है उसके दो स्रोत हैं, ठीक है। हिंदू कितने कितने कानून कितने स्रोत होते हैं, दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहली कैटेगरी का नाम क्या है, एंशिएंट सोर्स, और दूसरी कैटेगरी का नाम है मॉडर्न सोर्स।
अच्छा, अगर इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से पूछूं, अगर कोई ये कह दे कि जो ये hindu law है, हिंदू हिंदू विधि है, hindu law ही कहेंगे हिंदू विधि को, hindu law है, इसका इतिहास कितने वर्षों पुराना है, तो आप क्या लिखेंगे, पांच हजार से छह हजार वर्ष पुराना है। यस और नो? हिंदू विधि का इतिहास, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब इसके आगे बढ़ा बता रहा हूं sources of hindu law. मैंने जैसा कि बताया दोस्तों कि Sources का मतलब क्या होता है कि जहां से कानून आया है। आज हम लोग जो hindu law को पढ़ते हैं, इंटरप्रीट करते हैं, सुप्रीम कोर्ट भी उनका इंटरप्रिटेशन करता होगा तो कहां से करता होगा? तो सुप्रीम कोर्ट जो इंटरप्रिटेशन करता है वो देखता है कि ये कानून कहां से आया। तो हम जाते हैं इनके स्रोत क्या है, Sources क्या है, तो पता चलता है साथियों इसके दो स्रोत हैं, एक तो एंशिएंट हो गए, एक मॉडर्न हो गए। पुराने स्रोत कौन, देवी भगवती में आ जाइए, मतलब प्राचीन स्रोत। प्राचीन स्रोत को क्या कह सकते हैं और बताइए, मूल स्रोत। यस और नो? तो जो प्राचीन स्रोत थे, एंशिएंट सोर्स थे, मूल स्रोत थे, वो कितने थे? वो चार थे। पहला था श्रुति, श्रुति को श्रुति ही कहते हैं, देखिए वेद या उपनिषद कहते हैं इनको। मतलब श्रुति के भी दो कैटेगरी थे साथियों, ध्यान से समझिएगा। पहला तो वेद था और दूसरा आपका उपनिषद था। पहला वेद था और दूसरा आपका उपनिषद था। मतलब एंशिएंट सोर्स के चार टाइप, मॉडर्न सोर्स के तीन टाइप। तो इसके आगे तीन लिख देता हूं और इसके आगे चार लिख देता हूं। क्लियर सभी को? हाँ, ट्रेडिशनल सोर्स बोलते हैं इसको, बिल्कुल आप लोग सही कह रहे हैं। तो कुल मिला के I hope you got my point कि प्लीज वेट, हाँ I hope you got my point. इसको प्राचीन, मूल या फिर पारंपरिक स्रोत भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो प्राचीन लिखा है, मूल भी लिख दिया और पारंपरिक स्रोत भी लिख लो। अब देखिए यहां पर पहला श्रुति है, इसके चार टाइप कौन से हैं एंशिएंट सोर्स के? पहला श्रुति, दूसरा स्मृति, तीसरा जो आएगा वो कौन सा, कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट, चौथा आपका कस्टम, प्रथा या रूढ़ी भी कह सकते हैं आप लोग, रूढ़ी प्रथा। यस और नो? तो एंशिएंट Sources चार होते हैं। श्रुति, अब श्रुति कितने प्रकार की होती है? पहला वेद और दूसरा उपनिषद। सर ये श्रुति श्रुति क्या बोल रहे हो, नहीं समझ में आ रहा है, अभी समझाऊंगा। दूसरा क्या है, स्मृति। प्राइमरी और सेकेंडरी दो प्रकार की ये होती है, एक और दो, ये भी दो प्रकार की है। फिर तीसरा कमेंट्री एंड डाइजेस्ट, चौथा कस्टम। फिर आएंगे मॉडर्न सोर्स की तरफ। मॉडर्न Sources आपके तीन दिए गए हैं साथियों, तीन जो, अच्छा ये चार लिखा हुआ भी तो है, देखा नहीं मैंने। हाँ, modern Sources जो है आपके वो तीन है। पहला equity, justice and good conscience, ठीक है। मतलब एक बात बताओ, अगर कभी भी टीपी एक्ट में मैंने पढ़ाया था, टीपी एक्ट में मैंने आप सभी को पढ़ाया था कि बताओ अगर ये कानून जो ये प्रॉपर्टी खरीदते बेचते हैं, पहले अंग्रेजों अंग्रेज आए कानून लेके आए टीपी एक्ट, उसके पहले कैसे खरीदते बेचते थे? अगर मान लीजिए ये जो टीपी एक्ट नहीं बना था तब कैसे प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करते थे? तो वो जो जजेस थे वो इक्विटी, जस्टिस और गुड कॉन्साइंस के बेस पर उस मैटर्स को डील करते थे। तो जहां पर कानून नहीं हो, बना होता है ना, वहां पर यह काम आता है, मतलब अपना विवेक, अपनी जस्टिस, अपनी समता को बनाए रखना। तो मॉडर्न सोर्स में पहला स्रोत सबसे इंपॉर्टेंट है equity, justice and good conscience. दूसरा है जुडिशियल प्रेसिडेंट्स, मतलब न्यायिक पूर्व निर्णय। जो भी सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस हैं उनको भी फॉलो करके जो डिसीजन दिए जाते हैं कि उस मैटर में सुप्रीम कोर्ट ने फला मैटर में फला कानून में फला डिसीजन दिया था, तो ऐसा ही मैटर आज का है, रेफर करो उस केस को। यही कहलाते हैं पूर्व निर्णय। पहले दिए गए निर्णयों को फोकस में अब लेना, उनके बेस पर आज के टाइम में डिसीजन देना। फिर देखिए लेजिस्लेशन क्या होते हैं, आपको पता ही है कितनी तरह की लेजिस्लेशन है। अरे भाई बहुत तरह के कानून जो प्रेजेंट टाइम में बने हैं उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं मॉडर्न Sources. तो कुल मिला के sources of hindu law के अंदर दो कैटेगरी हैं, दो कैटेगरी के Sources दिए गए हैं। पहला एंशिएंट सोर्स है, दूसरा मॉडर्न सोर्स है। अब देखो साथियों, मैं सबसे पहले मैं सबसे पहले श्रुति को स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। श्रुति जो होती है उसको सबसे पहले स्टार्ट कर रहा हूं। श्रुति का मतलब क्या होता है? देखो, जो कुछ भी सुना गया, मतलब कैसे साधु और संत क्या थे ना, डायरेक्ट कनेक्शन में थे, किसके? भगवान के, गॉड के। तो ये जो साधु संत होते हैं ना, बहुत बहुत ही सम्माननीय होते हैं ये। ये लोग क्या करते थे, मंत्र जाप करते थे, उनसे बातें करते थे, जो उन्होंने बोला माइंड में फिट कर लिया, माइंड में फिट करने के बाद लोगों में बांटा कि ऐसा करो वैसा करो। तो कहने का मतलब Shruti is derived from the word shru. यह श्रुति जो है यह श्रु शब्द से लिया गया है, यस और नो, जिसका मीनिंग होता है what is heard, मतलब सुना हुआ। जो कुछ भी सुना हुआ है उसे श्रुति कहते हैं, यस और नो। फिर आगे की बात, it is most ancient source of Hindu law. यह hindu law का सबसे पुराना, सबसे एंशिएंट सोर्स होता है, that is first source. अगर एग्जाम में आपको पूछ लिया जाए कि hindu law के अगर Sources की बात करें तो सबसे पहला सोर्स कौन सा है, तो सबसे पहला सोर्स कौन सा है? श्रुति। श्रुति ही जो आपका है वो पहला सोर्स है। ओके, ये देखिए, यह हिंदू विधि का सबसे प्राचीन स्रोत है। अब देखिएगा, अब जो श्रुति शब्द चलिए अब मैं आप सभी को यह पूछ रहा हूं, जो श्रुति शब्द है वह किन कितने प्रकार का होता है? तो श्रुति के भी दो कैटेगरी अभी बताया कि नहीं बताया आपको मैंने? बिल्कुल आपको मैंने बताया है कि श्रुति की कितनी कैटेगरी है दोस्तों। श्रुति की दो कैटेगरी है, यस और नो। एक तो वेद और दूसरा उपनिषद। चलिए वेद और उपनिषद के बारे में पढ़ते हैं। श्रुति की दो कैटेगरी, वेद और उपनिषद। उपनिषद अठारह हैं और वेदों की बात की जाए तो वेदों की संख्या कितनी है? चार। क्या कह रहा हूं, वेदों की संख्या कितनी है? चार। यस और नो। तो चार वेद कौन कौन से हैं? पहला कनेक्ट करिए ऋग्वेद, दूसरा आपका यजुर्वेद, तीसरा आपका सामवेद और चौथा आपका अथर्ववेद। इतना क्या पढ़ा रहे हो सर? अरे इसका मतलब ये होता है कि हमने जो हमारी लॉ बनाई है ना, उसमें ऋग्वेद का भी यूज हुआ है। हिंदू विधि ऐसे नहीं बनी है। अगर हिंदू मैरिज एक्ट में जाओ तो वहां लिखा हुआ है अगर आपके कस्टम में सात फेरे हैं तो सात फेरे लेने पड़ेंगे बेटा, छह फेरे में शादी नहीं होगी। आपके लिए गाना भी है, जब तक पूरे ना हो फेरे सात, ना ही दुल्हा ना ही दुल्हन। क्यों बोला? क्योंकि आपको यहां सब इन सब चीजों में ही तो ये सब चीजें मिलती हैं। यस और नो। तो श्रुति जो है वह दो होती है, वेद और उपनिषद। वेदों को फॉलो किया गया hindu law में, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। और उपनिषद अठारह है। अब अठारह उपनिषद नहीं पढ़ाऊंगा, है ना, ये बस इतना नंबर याद कर लो। अब आगे की बात देखिए, Each Ved has two parts. What I am saying, प्रत्येक वेद के अंदर कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं। वेद के अंदर कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट। इसका मतलब क्या हुआ? संहिता और ब्राह्मण। मतलब यह हुआ कि अगर मैं ऋग्वेद की बात करूं तो इसके अंदर भी संहिता और ब्राह्मण है, एस और बी लिख रहा हूं, संहिता और ब्राह्मण है। इसके अंदर भी संहिता और ब्राह्मण है, इसके अंदर भी संहिता और ब्राह्मण है, और इसके अंदर भी दो पार्ट है, संहिता और ब्राह्मण। यस और नो। तो मैं अब अब हर के अंदर थोड़ी लिखूंगा, तो मैंने लिख दिया ईच वर्ड, क्योंकि ज्ञान है, ज्ञान ही विज्ञान है। Each Vedas has two parts, प्रत्येक वेद के दो भाग हैं, पहला है संहिता और दूसरा है ब्राह्मण, ब्राह्मणास। ओके, अब देखो संहिता का क्या काम होता था। जो संहिता होती थी वह प्राइमरी कलेक्शन होता था मंत्रास का, इन प्रेज ऑफ गॉड। मतलब जो संहिता होती थी वह भगवान की स्तुति में मंत्रों का एक प्राथमिक संग्रह है। मतलब भगवान की जब स्तुति करते हैं तो मंत्रों का एक जो संग्रह था, मतलब प्राथमिक संग्रह, कि जो मंत्र आए वो सबसे पहले कहां से आए? संहिता से। भाई मंत्र क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, ये सब क्या पढ़ रहे हैं, क्यों? अरे शादी होती है पंडित जी मंत्र नहीं पढ़ते हैं क्या? इसलिए मैं ये पढ़ा रहा हूं, ऐसे मत सोचिएगा सर क्या पढ़ाए जा रहे हैं। अरे सारे मंत्र काम आएंगे। आगे चलिए, ब्राह्मणास, ब्राह्मण को क्या क्या काम था? मंत्रों की धार्मिक व्याख्या। देखो यहां से तो मंत्र आ गए, अब इन मंत्रों को धार्मिक व्याख्या कौन किया? जैसे लिखा हुआ है फॉर एग्जाम्पल, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मोक्षीमामृतात्। अब इसका हिंदी में अर्थ बताइए सर, तो इसका हिंदी में अर्थ कौन बताया? ब्राह्मण लोगों ने इसका हिंदी में व्याख्या किया। तो ये ये पॉइंट है सर कि वेद जितने थे ना, चारों वेद, चारों वेदों को दो तरीके से पढ़ा गया। पहला कौन था? पहला था आपका संहिता और दूसरा उसका ब्राह्मण। संहिता में मंत्र हैं, संहिता में मंत्र हैं और उसकी व्याख्या जो होती है वो ब्राह्मणों ने करी। हर चीजों में ऐसे ही चलता गया। अब सुनिए आगे की बात। अब वेद की बात करें तो आप लोग पूछेंगे वेद होता क्या है? सर आप बता रहे हैं वेद चार होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, बट वेद होता क्या है? तो सुनो पहले वेद का मीनिंग। अब वेद, Vedas contains a complete code on the conduct of life. वेदों में जीवन के आचरण पर एक पूर्ण संहिता है। क्या कह रहा हूं? एक complete conduct, code of conduct है। आचार संहिता समझते हैं ना आप लोग, आचार संहिता। वैसे जो वेद होता है आपको कंडक्ट के बारे में बताता है, code on conduct of life. तो वेदों में जीवन के आचरण पर एक पूर्ण संहिता है। It emphasised more on practice of dharma, धर्म के पालन पर अधिक जोर दिया गया। पता धर्म क्या होता है? जो जिसका भी धर्म है, सब धर्म क्या सिखाते हैं? What is right and what is wrong, what are right, what are wrongs, क्या सही है क्या गलत है। तो हर धर्म आपको यह बताता है इस रास्ते पे चलोगे तो अच्छे बच्चे कहलाओगे, दूसरे रास्ते पे चलोगे तो गंदे बच्चे कहलाओगे। तो लाइफ को चलाने के लिए धर्म क्या है? एक प्रैक्टिस है, एक इसको पालन किया जाता है जिससे आपको जीवन जीने का तरीका पता चलता है। अब इन्हीं वेदों में पहला ऋग्वेद था। अब एक एक लाइन सुन लीजिए, डेप्थ में नहीं जाना है। Rigveda, it contains hymns and songs in praise of the force of the nature. इसमें प्रकृति की शक्तियों की प्रशंसा में भजन और गीत शामिल है। कहने का मतलब क्या हुआ, जो आपके ऋग्वेद थे, अब पूछ ले सर ऋग्वेद में क्या था? ऋग्वेद में श्लोक था। अरे ऋग्वेद में एक्चुअल में क्या था? एक्चुअल में जो प्रकृति है, जो नेचर है हमारा, यस और नो, इस नेचर की प्रशंसा की गई है, भजन गाया गया है, नेचर से संबंधित गीत हैं। उसके बाद आता है यजुर्वेद। इसमें क्या होता है? It deals with mantras, rituals and sacrifices. यह मंत्रों, अनुष्ठानों और बलिदानों से संबंधित है। सामवेद में क्या है? It consist prayer composed. क्या कह रहा हूं? देखिए इसमें रचित प्रार्थना शामिल है। हम लोग प्रेयर वगैरह नहीं करते हैं, वो प्रेयर कहां से आए हैं? सामवेद से आए हैं। अरे प्रेयर वगैरह आप लोग करते हैं ना पूजा पाठ नॉर्मल तरीके से, वो प्रेयर कहां से आया है? सामवेद से आया है। फिर अपना अगला पॉइंट है Atharvaveda. It consist magic spells and incantations. जादू, मंत्र, टोना, टोना समझते हो कि नहीं समझते हो? मुझे मार दिया था बचपन में किसी किसी ने, ऐसा बोलते हैं <laughs> लेकिन मैं विश्वास नहीं करता इन सब चीज़ों में, है ना। सी सिंपल सी बात है, भगवान की पूजा करिए, एक बार जोर से सब लोग बोलो, एक बार सब लोग बोलो बम बोले, बस सब गायब हो जाएगा। यस और नो, सारे टोना एक तरफ हो जाएंगे। तो <laughs> जादू, मंत्र और टोना ये जो होते हैं, ये कहां से आए ये सब चीजें? ये अथर्ववेद की देन है। यस और नो। अब आगे बढ़ते हैं। ये था हमारा वेद। I hope सारे वेद आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यस और नो। अब बात करते हैं उपनिषद की। उपनिषद कितने हैं? अट्ठारह उपनिषद हैं। These are denominated as the Vedanta और the concluding portion of the Vedas. उपनिषदों का वेदांत या वेदों के समापन भाग के रूप में नामित किया गया। मतलब समझो, जहां पर वेद जो थे ना, वेदास मतलब वेद, जब ये वेद समाप्त होने की मतलब जहां खत्म होते हैं वही समाप्ति के बाद से, इसके जस्ट बाद से क्या चालू हो जाते हैं? उपनिषद। अब समझ में आ रहा होगा। तो उपनिषदों का वेदों के समापन भाग के रूप में नामित किया गया है। तो मतलब जहां पर वेदों का समापन भाग है उन्हीं को ही हम उपनिषद बोल दिए। क्लियर सभी को? बस इतना ही समझना है। अब देखिए, मैंने अभी तक आप सभी को सिर्फ एक पॉइंट बताया है कि वेद क्या होते हैं और उपनिषद क्या होते हैं। तो मेरे को कमेंट बॉक्स में अभी आपको यह बताना है दोस्त दोस्तों, मैंने जो पढ़ाया कंक्लूजन, ये जो वेद होते हैं और जो उपनिषद होते हैं ये किसके पार्ट हैं साथियों, जल्दी बताएं। ये दोनों किसके पार्ट हैं, हमने किसके लिए पढ़ा ये ये बताओ मुझे बस। वेद और उपनिषद किसके पार्ट हैं? चलिए सारी चीजें मैं आपके लिए लेके आया हूं, टाइप्ड मैटर में लाया हूं ताकि कम समय में मैं ज्यादा पढ़ा सकूं। चलिए, हाँ, सभी को क्लियर हो गया क्या? सभी को क्लियर? वेरी नाइस। सभी के कमेंट्स का वेट कर रहा था। श्रुति, यस और नो? श्रुति, श्रुति के दो पार्ट है, वेद और उपनिषद। उपनिषद अट्ठारह है, समझ लिए, इसका एंडिंग पार्ट है ये। वेद कितने होते हैं? चार होते हैं। चारों को मैंने बता दिया, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, और चारों में दो दो क्या है? ब्राह्मण और संहिता है। अब चलिए दूसरी कैटेगरी को बता रहा हूं दोस्तों, स्मृति। स्मृति का मतलब क्या होता है? What was remembered, जो कुछ भी याद किया गया। What was remembered, it the meaning of Smriti was what was remembered, मतलब जो कुछ भी याद किया गया। मतलब पहले क्या हुआ? पहले डायरेक्ट बात होती थी, यस, पहले ही बोला गया डायरेक्ट कनेक्शन था गॉड से। फिर उसके बाद जब पूर्वज जो थे ना वो याद करते थे कि ऐसे भगवान अवतार लिए थे, ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, उन बातों को उन्होंने memory fresh, very nice, memory को रिफ्रेश किया और बातों को ऑब्जर्व करते थे, फिर सबको बताते थे। तो वो जो सारी चीज़ें थी वो स्मृति कहलाई, जो याद किया गया। अब सुनो, Smritis are considered as text which has been remembered and then interpreted by the rishis throughout the generations. मतलब स्मृतियों को पाठ के रूप में जाना जाता है। यस और नो? बिल्कुल, ये पाठ होते थे जिसे ऋषियों द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी याद किया जाता है और फिर उसकी व्याख्या की जाती है। तो कुल मिला के what was remembered is called is called Smriti. Smritis are embody embody what sages remember through revolution. स्मृति में वे अवतार हैं जिन्हें संत रहस्योद्घाटन के माध्यम से याद करते हैं। यस और नो? रहस्योद्घाटन का मतलब समझते हैं कि ऐसा हुआ होगा, वैसा हुआ होगा, फिर इसके बाद ये हुआ होगा, इस तरह से ये लोग उसको याद करते हैं। चलिए, तो जो रहस्य के माध्यम से मेमोरी को रिफ्रेश करके जो कुछ भी बातें आई उनको क्या बोला गया? उनको बोला गया स्मृति। अब स्मृति की दो कैटेगरीज होती हैं, एक तो प्राइमरी स्मृति होती है और दूसरी क्या होती है? Secondary Smriti. I hope you got my point. चलिए बात करते हैं स्मृति की। स्मृति में प्राइमरी और सेकेंडरी दो होती है। प्राइमरी स्मृति के दो पार्ट होते हैं, इसको प्राथमिक स्मृति बोलते हैं। इसके दो पार्ट होते हैं, पहला धर्मसूत्र और दूसरा धर्मशास्त्र। यस और नो? तो स्मृति के दो पार्ट है, प्राइमरी स्मृति और द्वितीयक स्मृति। जो प्राथमिक स्मृति था उसके उस, उसके भी दो पार्ट थे, पहला कौन सा? धर्मशास्त्र सूत्र और दूसरा धर्मशास्त्र। हिंदी में भी यही कहेंगे, अब आप ये मत बोलिएगा इसको क्या लिखूं, ठीक है, धर्मशास्त्र, इसको धर्मशास्त्र ही लिखेंगे, ठीक है, और इसको क्या बोलेंगे? धर्म सूत्र। अब मेरी बात को ध्यान सुनिए, जो धर्म सूत्र और धर्मशास्त्र में क्या अंतर थे, <clears throat> ध्यान से सुनिएगा। जो धर्म सूत्र थे इन प्रॉज फॉर्म, यह प्रॉज के फॉर्म में थे, इनके ऑथर्स होते थे, लेखक होते थे। कौन कौन से? गौतम हो गए, बुद्धायन हो गए, अपरथाम्बा हो गए। और जो ये धर्मशास्त्र थे ये प्रोज की जगह पोएट्री, कविता के फॉर्म में होते थे। और इन कविता के जो लेखक थे साथियों वह कौन कौन से थे? मनु, याज्ञवल्क्य, याज्ञवल्क्य, नारद, फिर उसके बाद बता सकता हूं कौन से, नारद हो गए, विष्णु हो गए, ठीक है। तो ये इनके कौन थे? लेखक थे। तो एक बार आराम से देखो, सुनो ना वापस से। तो जो स्मृति थी वो दो प्रकार की थी, धर्मसूत्र प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी दो प्रकार की थी, धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र। जो धर्मसूत्र है उसके अंदर प्रोज होते थे और इसके लेखक गौतम, बुद्धायन और अपरथाम्बा थे। और जबकि धर्मशास्त्र के लेखक कौन थे? मनु, याज्ञवल्क्य, नारद और विष्णु, ठीक है। अब बात करते हैं सेकेंडरी सोर्स की। इनके अलावा जितने भी सोर्स थे सारे क्या कहलाए? Secondary secondary sources. Clear सभी को? तो अब हम आगे की बात करते हैं साथियों।
सभी को यहां तक क्लियर है तो एक बार थम्स अप करेंगे। हाँ, नोट्स तो बन, अब आपको पूछा जाएगा, बिहार judiciary में महिमा जी पूछा हुआ है, वेद को लेकर एक क्वेश्चन आया था मेंस में, इसलिए पढ़ाया जा रहा है, वरना तो हम क्यों पढ़ाएंगे बताइए, है ना। बिहार judiciary में वेद को लेकर अकेला एक क्वेश्चन पूछ लिया, अब बताओ वेद में क्या लिख के आओगे, तो कम से कम इतना लिख के आए कि हम अटेंड अच्छे से कर सकें। चलिए आगे की बात कर लेते हैं साथियों। धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र को हमने अच्छे से पढ़ लिया। चलिए, हाँ, धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र को हमने पढ़ लिया। अब बात आती है सेकेंडरी स्मृति की। सेकेंडरी स्मृति में हम ये पढ़ेंगे, सेकेंडरी स्मृति यहां लिख रहा हूं, ठीक है, सेकेंडरी स्मृति। सेकेंडरी स्मृति क्या होती है, ध्यान से देखिएगा। पहला क्या इसमें पार्ट आता है मनुस्मृति और दूसरा याज्ञवल्क्य, याजनावल्क्य नहीं, हिंदी में इसको कहेंगे याज्ञवल्क्य, याज्ञवल्क्य, ठीक है, आप लोग यही समझिएगा जो मैं लिखवा रहा हूं, याज्ञवल्क्य, ठीक है भाई, देख लीजिएगा याज्ञवल्क्य, ठीक है, बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। मनुस्मृति और दूसरा याज्ञवल्क्य स्मृति। और जो मनुस्मृति थी इसको सबसे पुरानी स्मृतियों में से एक माना जाता है, जबकि जो ये याज्ञवल्क्य स्मृति थी यह अनेक स्मृतियों से व्यापक थी, ज्यादा ब्रॉडर, ज्यादा बड़ी थी, यह ओल्डेस्ट थी और यह ब्रॉडर था। याद रखना दो बातें, मनुस्मृति ओल्डेस्ट स्मृति में आती है, जबकि जो याज्ञवल्क्य स्मृति है यह सबसे ब्रॉडर स्मृति में आती है, सबसे पुरानी स्मृति में इसको काउंट किया जाता है। आगे की बात देखिए, दूसरी बात, जो ये मनुस्मृति है नॉन एज मानव धर्मशास्त्र, मानव धर्मशास्त्र के रूप में इसको जाना जाता है, यस और नो। फिर इसके अंदर बारह चैप्टर दो हज़ार छह सौ नब्बे श्लोक लिखे गए हैं, बारह अध्याय हैं और दो हज़ार छह सौ नब्बे श्लोक लिखे गए हैं। जबकि याज्ञवल्क्य स्मृति सबसे व्यापक स्मृतियों में से एक है, ब्रॉडर है, डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, इसको तीन भागों में बांटा गया है। महिला अधिकारों से ज्यादा संबंधित है, जो विमेंस राइट की बात करते हैं वो हमारी इस याज्ञवल्क्य स्मृति में ज्यादा महिलाओं को महत्व दिया गया है। अब देखिए, the era of creation of Smriti is known as golden era. जो स्मृति का एरा है ना, जो स्मृति का एरा है उसको कौन सा एरा कहा जाता है? गोल्डन एरा, सबसे बेस्ट एरा के नाम से जाना जाता है। <clears throat> स्मृति के निर्माण के युग को स्वर्ण युग के रूप में भी जाना जाता है। Because why? Because it is era when all organisations and serial wise and serial wise development of Hindu law started. यहीं से हमारे hindu law का डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ, इसलिए इसे गोल्डन एरा कहते हैं। हम्म चलिए, तो गोल्डन एरा क्यों कहते हैं? क्योंकि यहीं से क्या हुआ था, यहीं से हमारे hindu law का डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था, क्योंकि वह यह यह वह युग है जब हिंदू विधि सुव्यवस्थित और क्रमिक विकास शुरू हुआ था, यहीं से शुरू हुआ था। तो दो पार्ट, चारों पार्ट में से अगर पूछा जा सकता है कि गोल्डन एरा के नाम से किस स्मृति के को कहा जाता है, यस और नो जल्दी बताएं, गोल्डन एरा को किस स्मृति के नाम से जाना जाता है? गोल्डन एरा को किसको गोल्डन एरा के नाम जाना जाता है, कौन से सोर्स को? तो आप लोग क्या लिख के आएंगे, स्मृति, ठीक है, स्मृति। तो गोल्डन एरा के नाम से किसको जाना जाता है, प्री में पूछ सकता है ज्यादा से ज्यादा, बस स्मृति को। आगे चलिए, तीसरा पार्ट आता है कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट। कमेंट्रीज और डाइजेस्ट क्या होते हैं, अब ये नाम से देखिएगा क्या कहते हैं इसको। It expand the scope of Hindu law. इसमें हिंदू कानून के, हिंदू विधि जो था उसके क्षेत्र को बढ़ाया गया। मतलब जो ये कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट होते हैं, इन्होंने क्या किया, hindu law का डेवलपमेंट किया, hindu law का विस्तार किया। ठीक है, आगे की बात, commentaries and digest are record of customs continued in Smriti. मतलब स्मृतियों में चली आ रही रीति रिवाजों के भाष्य और निबंध हैं। ध्यान से समझो, कमेंट्रीज और डाइजेस्ट कोई भी पूछ ले कि सर ये डाइजेस्ट और कमेंट्री होते क्या हैं, तो आपको क्या बोलना है, ये जो कस्टम्स होती है ना, इनका एक अभिलेख होता है, एक रिकॉर्ड होता है, एंड कंटिन्यूड इन स्मृति, जो स्मृति में कंटिन्यू चलता हुआ आया। तो भाष्य और निबंध, ठीक है। अरे पढ़ लो पढ़ लो, पानी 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 ही पिया है। एक जना भेजता है पता नहीं कौन सा बोतल, और दूसरा जना उस पर बोलता है पानी है, नहीं वो वाला है। अरे क्या करते हो, आओ जल्दी देखो, सबको दिखा देता हूँ, जल है, ये लो, ये देख लो जल है। अब इसमें तो जल ही होता है ना। गजब गजब की बातें हैं आप लोग की, मतलब मजे लेने हैं तो पूरे लेंगे हैं, क्या बात है, वेरी गुड। तो चलिए, कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट हमेशा याद रखना, सादा जीवन उच्च विचार, उसके आगे नहीं। तो कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट में क्या होता है, it expanded the scope of Hindu law. Commentaries and digest are record of customs. जो कस्टम वगैरह है तो रीति रिवाज, इन सब को रिकॉर्ड किया जाता है, उन्हीं को ही कमेंट्रीज और डाइजेस्ट कहते हैं। और सुनिए ये क्या होते हैं, the custom are interpreted, explain and modified in the commentaries and digest. पहले देखो मैं क्या बोल रहा हूं, सबसे पहले कस्टम आया, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहले कस्टम था, इन्हीं कस्टम्स को क्या किया गया, जो पुराने जमाने से रीति रिवाज चलते आ रहे थे, इन्हीं रीति रिवाजों की क्या की गई, व्याख्या की गई, और इन्हीं को इंटरप्रेट करने के बाद इंटरप्रिटेशन किया गया, फिर इनको एक्सप्लेन किया गया, फिर तीसरा वर्ड क्या बोल रहा है, इन्हीं को मॉडिफाई कर दिया गया। अब बताओ, आप लोग खुद देख लीजिएगा, ये जीवन है। जो रीति रिवाज पहले चल रहे थे धीरे धीरे वो मॉडिफाई होते जा रहे कि नहीं जा रहे, तो पहले वाले रीति रिवाज भी धीरे धीरे क्या हो रहे थे, modify. It helps in interpretation of smritis. तो कुल मिला के अगर मैं पूछूं कि कमेंट्रीज और डाइजेस्ट क्या है, तो आपको क्या आंसर देना है? इंटरप्रिटेशन ऑफ स्मृति। जो स्मृति थी, जो कस्टम थे, उन सभी का इंटरप्रिटेशन निकाला गया है कमेंट्रीज और डाइजेस्ट के माध्यम से। आगे की बात, single interpretation of Smriti is called commentary. अब देखो, कोई चीज मैं बोलूं अगर आप सभी को, कैसे बोलूं, देखो कि जैसे मैंने कहा मैंने पिया, तो आपने क्या सोचा, पानी पिया। जो जो किसी और ने कुछ गलत सोचा, तो एक वर्ड के कितने इंटरप्रिटेशन आपने निकाल दिए धीरे धीरे, तीन से चार इंटर, किसी ने कहा कोल्ड ड्रिंक पिया, तो तीन आपने इंटरप्रिटेशन निकाल दिए। तो जब कभी भी किसी का एक इंटरप्रिटेशन निकलता है, सिंगल इंटरप्रिटेशन, दूसरा कोई इसका इंटरप्रिटेशन नहीं निकल सकता, तो वो कहलाता है commentary. Commentary is a single interpretation. But अब आप पूछोगे सर फिर डाइजेस्ट क्या होता है, खाना जो पचता है? नहीं, जब उसका मोर देन वन इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है, एक से अधिक, जब एक से अधिक इंटरप्रिटेशन निकाला जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं डाइजेस्ट। I hope clear हुआ सभी को, सभी को क्लियर हुआ? यस और नो जल्दी जल्दी बता दें, कुछ शायद रह गया है, मैं देख लेता हूं नोट्स में भी आपके। <clears throat> Okay ठीक है। अब देखो आप सभी के सामने प्रश्न आएगा कि चलिए वैसे सही है, हाँ कमेंट्रीज एंड डाइजेस्ट चल रहा था ना, थर्ड सोर्स, ठीक है। इसके अंदर मैं आप सभी को बोल देता हूं, आप लोग बोल देता हूं, उसके बाद लिख लीजिएगा, तब आगे बढ़ेंगे, ठीक है। दो तीन चीजें मैं रिपीट प्लीज, हाँ वापस रिपीट कर देता हूं, देखो सुनिएगा मेरी बात को, वापस सारा बता देता हूं। हमने स्मृति पढ़ी कि नहीं पढ़ी? स्मृति का इंटरप्रिटेशन करा, स्मृति के साथ साथ अगर कोई कस्टम था, इन सभी का इंटरप्रिटेशन किया गया, इंटरप्रिटेशन किया गया, इन सभी को एक्सप्लेन किया गया, और धीरे धीरे ये क्या हुए, ये स्मृति मॉडिफाई भी हो गए, जो कस्टम्स थे, जो ये सारी चीजें हुई, इनको ही हम कहां पढ़ेंगे, कमेंट्री एंड डाइजेस्ट के अंदर। अब मेरा मानना यह, कमेंट्री क्या होती है, जब किसी चीज का सिंगल इंटरप्रिटेशन किया जाता है, केवल एक ही अर्थ निकाला जाता है, उसे कमेंट्री कहते हैं। डाइजेस्ट क्या होता है, एक से ज्यादा अर्थ जब निकाला जाए, एक से ज्यादा जब अर्थ निकाला जाता है तो उसे डाइजेस्ट कहा जाता है। अब बोलो समझ में आया कि नहीं आया? यस और नो? I hope अब सभी को समझ में आ गया है। अब देखिए इसमें और भी लिखिए, यह तीसरा, सब लोग लिख लीजिएगा, मैं बोल देता हूं, ठीक है, सबको मैं कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूं, इसके अंदर लिख लीजिएगा। यह तीसरा सबसे पुराना स्रोत है और Third ancient source of law है, इसके बाद बता देता हूं। It expanded the scope of Hindu law, ये तो आपको लिखा ही दिया मैंने, ठीक है, चलो बहुत है इतना। अच्छा एक बात बताओ, मैंने आप सभी को बोला कि single interpretation of Smriti is called commentaries, single interpretation commentary कहलाया। अब मेरा आप सभी से यह प्रश्न है कि अगर दो चीजें होती है, एक तो मिताक्षरा हो गया और दूसरा कौन सा हो गया, दया भागा। ये क्या है, ये ये जो है ना दोस्तों, ये कमेंट्रीज जो हमने बताई इसी के ही एग्जाम्पल हैं। इसके कितने एग्जाम्पल हो गए, दो। पहला कौन सा हो गया, मिताक्षरा। कौन सा हो गया, मिताक्षरा। और दूसरा कौन सा हो गया, दया भागा, दया भाग। तो अब हम पढ़ेंगे मिताक्षरा और दया भाग क्या होता है। क्लियर सभी को समझ में आ रहा है ना, कैसे कैसे कड़ी से कड़ी जुड़ती जा रही है। मतलब जो हमने कमेंट्री और डाइजेस्ट अभी पढ़ा, स्मृति को जो एक्सप्लेन किया वो कमेंट्री डाइजेस्ट हुआ। अब इसी कमेंट्री के अंदर एक एग्जाम्पल दिया, कमेंट्री आखिर कौन कौन से हैं, तो आपका मिताक्षरा और दया भागा, ये क्या है, these are these are the commentaries. अब देखिए आगे की बात, the principal commentaries are, जो कमेंट्रीज आज तक की गई उनमें से सबसे प्रिंसिपल कमेंट्रीज आपकी कौन कौन सी है। पहला आपका है मिताक्षरा और दूसरा आपका दयाभाग। तो क्या वीर मोतदया जो आपका है ये भी एक कमेंट्री है? यस, वीर वीर मोतदया जो आपका है ये भी कमेंट्री है, यस और नो। अब देखिए मिताक्षरा क्या होता है दोस्तों, it is written by Vijneshwar. इसको किसने लिखा था, एक एक लाइन में सब बताता जाऊंगा सारे कमेंट्रीज को, बहुत सारी कमेंट्रीज हैं। पहला मिताक्षरा को किसने लिखा था, विजनेश्वर ने लिखा था। It is commentary on Yajnavalkya, इसको क्या बोलेंगे, यज्ञावल्क्य। यह यज्ञावल्क्य स्मृति पर एक कमेंट्री है। यह प्री में आया हुआ क्वेश्चन है आपका, फिर बता दे रहा हूं, यही क्वेश्चन प्री में पूछा गया था कि मिताक्षरा के लेखक कौन है, तो विजनेश्वरा जो है आपके वह मिताक्षरा के लेखक हैं। It is commentary on Yajnavalkya, यह जो कमेंट्री है यह यज्ञावल्क्य पे एक कमेंट्री है। दया भागा क्या था, इसके ऑथर जो थे, लेखक थे जिमुतवाहन थे, यहां पर लिखा होगा, ये देखिए जिमुतवाहन ने दया भाग को लिखा। फिर वीर मितोदया आया, उसके अलावा आपका विवाद चिंतामणि आया, विवाद रत्नाकर आया, दया दया तत्व आया, दया कर्म संग्रह आया, उसके अलावा स्मृति चंद्रिका, स्मृति पाराशर माधवीय, व्यवहार मयूखा, ये सारे नाम बस याद रख लीजिएगा, जितने आए उतने लिख दीजिएगा, उसके अलावा आपको लिखने की जरूरत नहीं है। ये सारे आपकी स्मृति हैं, कमेंट्रीज हैं, ठीक है। तो ये हमारा एंडिंग हुआ था तीन Sources का। अब हम एंशिएंट सोर्स में चौथे सोर्स की बात करते हैं। चौथा सोर्स आपका है कस्टम एंड यूजेस, रूढ़ी और प्रथा क्या होता है, ठीक है। अब मैं आपको बोलूं कस्टम को हम कब पढ़ेंगे, जब हम हिंदू मैरिज एक्ट की शुरुआत करेंगे इस सेशन के बाद, उसमें कस्टम की डेफिनेशन दी गई है हिंदू मैरिज एक्ट उन्नीस सौ पचपन के अंदर। कहां पर दी गई है, हिंदू मैरिज एक्ट nineteen fifty five के अंदर बिल्कुल दिया गया है कस्टम एंड यूजेस के बारे में। यस और नो, बिल्कुल दिया गया है। अब देखो definition of custom and uses to the in the section in the section three A, मतलब अगर कस्टम के बारे में आप अच्छे से जानना चाहते हो तो आपका बेयर एक्ट बताएगा। जाइएगा देखिएगा कस्टम क्या होता है, अच्छे से मिलेगा। मैं आपको अपने तरीके से बता देता हूं। लेकिन अगर मैं बेयर एक्ट की बात करूं तो सेक्शन तीन ए में कस्टम एंड यूजेस आपको डिफाइंड किया गया है। अब देखिए कस्टम के बारे में समझते हैं। कस्टम क्या होता है? कस्टम भी हमारे hindu law के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह हमारा चौथा इंपॉर्टेंट सोर्स है। तो what are the essential conditions of a valid custom, वैध रूढ़ी की आवश्यक शर्तें क्या है साथियों? तो देखिए पहला शर्त क्या है, यह एंशिएंट होना चाहिए। ऐसा थोड़ी ना है कि हमारे पिताजी ने भी पांच शादी करी है, हम भी पांच करेंगे, मार के भगा दिए जाओगे। नहीं, अगर अगर आपके सौ साल पहले से दादा परदादा के जमाने से लगातार कोई भी चीजें बनती बनती हुई आई हैं, फॉलो करते हुए आए हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं, एंशिएंट कहते हैं। तो कस्टम कैसा होना चाहिए? Custom have the binding force of law, it must be ancient. बिल्कुल, यह प्राचीन नहीं होगा तो वह कस्टम में नहीं आएगा। दूसरा, it is in existence from the time of remembrance, इसका मतलब इसका अस्तित्व स्मरण से परे हो, मतलब इतना पुराना प्राचीन है कि हमको खुद को याद नहीं है कितने सालों से चलता हुआ आ रहा है, तो उसी को ही बोलते हैं पुराने जमाने से चलता आ रहा है। हाँ, परंपरा, वेरी नाइस लाडली जी। हम्म ठीक है, आगे बढ़ते हैं। It must be from time of immemorial, यह पुराने जमाने का होना चाहिए, अति प्राचीन काल से होना चाहिए, from the time of immemorial, ठीक है, तो उसको कस्टम कहते हैं। तीसरा देखिए, यह डेफिनिट होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। It must be definite and certain, it must be followed without disturbance, इसका बिना किसी बाधा के पालन किया जाना चाहिए। तीसरा, यह कंटिन्यूअस होना चाहिए, निरंतर चलते रहना चाहिए, कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए। When particular custom has been discontinued for a period, it would come to an end. ठीक है, सी, सिंपल सी बात है, क्या कह रहा है, अगर जहां पर एक विशिष्ट रूढ़ी कुछ समय के लिए किए जाए, ठीक है, तो वह खत्म हो जाएगी। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? मतलब मैंने दस साल के लिए कोई रूढ़ी चली, बीस साल के लिए चली, पर्टिकुलर टाइम पीरियड, फिर वो ब्रेक हो गई, तो वो कस्टम नहीं कहलाएगी। रीजनेबलनेस मतलब युक्ति युक्त कस्टम होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, सती प्रथा, सती में क्या होता था? सती प्रथा, सती प्रिवेंशन एक्ट आया कि नहीं आया? तो अगर कोई कस्टम युक्ति युक्त नहीं है तो खत्म किया जाएगा, समझे कि नहीं समझे? दहेज प्रथा मान लो पुराना है, कस्टम आ रहा था, दहेज गलत बात थी, दहेज प्रथा डीवी एक्ट आया, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट आया, उसके अलावा ये दहेज को दहेज रोकथाम अधिनियम आया आप सभी का। फिर देखिए क्लियर एंड एम्बिगियस, स्पष्ट और असंदिग्ध होना चाहिए, मतलब ये जो कस्टम होते हैं वो क्लियर होने चाहिए और उनके ऊपर संदिग्धता नहीं होनी चाहिए। फॉलोड एज ए राइट, उन्हें अधिकार के रूप में लोगों ने पालना करते हुए चले आ रहे हों। और not immoral और अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, यह जो है अनैतिक नहीं होना चाहिए या अपोज टू पब्लिक पॉलिसी नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कहे कि हमारे यहाँ तो ये पहले से ही गलत चीज चलती आ रही, हम आज भी गलत करेंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं चलने देंगे। हाँ, अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, लोक नीति के विरुद्ध भी नहीं होना चाहिए। Not oppose to any law, किसी भी कानून के अगेंस्ट में आपका ये कस्टम नहीं होगा, ऐसा नहीं टीपी एक्ट के अगेंस्ट में जा रहे हो। नाइन्थ बात, यूनिफॉर्मिटी, जो ये चलती हुई आ रही है इसके अंदर यूनिफॉर्म होना चाहिए, मतलब यूनिफॉर्मिटी होना बहुत जरूरी है। चलिए नाम लिया था तो मैं भी केस लेके आया हूं। कृपाल सिंह वर्सेस बच्चन सिंह का मामला था उन्नीस सौ अट्ठावन में, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने निर्णित किया था। It was held that custom is question of fact, question of fact कि that the burden of proof is one of is on the party who relies on the custom. There is no presumption that in that a particular person or a class of person is governed by custom. देखिए मैं कह रहा हूं कि मेरे यहां पर, मतलब ऐसा एक व्यक्ति कह रहा है कि मेरे यहां पर पिछले दो सौ सालों से चार शादियां होते हुए आई हैं, मान लीजिए, तो आज भी हमारे इन्होंने भी चार करी, उन्होंने भी चार करी, उन्होंने भी चार करी, उन्होंने भी चार करी, लेकिन यह क्या बोला hindu law में, हिंदू मैरिज एक्ट आया, उसने बोला क्या भाई नहीं चलेगा, ये हमारे हिंदुओं में सिर्फ एक शादी कर सकते हो, एक से ज्यादा अलाउड नहीं है। तो उसको वो कस्टम रीजनेबल था क्या? नहीं था, उसको हटा दिया। अरे सुना नहीं क्या कि एक राजा की सौ रानियां थी, सौ नहीं हजार रानियां थी, यस और नो, एक राजा थे उनकी एक हजार रानियां थी, अब एक हजार रानियां नहीं हो सकती, अब एक राजा की एक ही रानी होगी। समझे कि नहीं समझे? क्योंकि वो कस्टम सही नहीं था, रीजनेबल नहीं था, उसको हटा दिया गया। अब अगर आप किसी कस्टम को लेकर अगर अड़े हुए हो कि हमारा कस्टम है, हमारा कस्टम आप नहीं हड़प सकते हो, हमारे कस्टम को आप नहीं छेड़ सकते हो, तो ये आपको प्रूव करना पड़ेगा, yes it's your custom और not, you have to prove that, yes और नो।
आप प्रूफ कर दीजिए आपका कस्टम था, आप कह रहे हो तो आपको ही प्रूफ करना पड़ेगा। यही बात कृपाल सिंह में कही गई। यह अभी निर्धारित किया गया कि प्रथा तथ्य का प्रश्न है, साबित करने के का आभार उस पक्ष पर है जो रीति रिवाज पर निर्भर करता है। ऐसी कोई धारणा नहीं है कि कोई विशिष्ट व्यक्ति या व्यक्ति का कोई वर्ग रीति रिवाजों द्वारा शासित होता है। अब एक केस और आया था, collector of Madurai versus Muthu Ramalinga, yes और नो। मदुरा बना मुट्टू रामलिंगा कलेक्टर अठारह सौ अड़सठ के बाद में क्या कहा गया था? प्रीवी काउंसिल, उस समय <clears throat> supreme court नहीं बना था, प्रीवी काउंसिल को सुप्रीम कोर्ट कहते थे। Privy Council held that in Hindu law the clean proof of custom shall be more relevant than the basic ethics of law. Hindi में पढ़ो, प्रीवी काउंसिल का यह मानना है कि हिंदू कानून में रूढ़ी का स्पष्ट प्रमाण कानून के मूल तुलना में अधिक प्रासंगिक है। समझे कि नहीं समझे? मतलब कानून के तुलना में प्रासंगिक होना चाहिए। मतलब ये जब ये जब केसेस आए ना, इन्होंने बोला कस्टम है ना लॉ से मैच खाना चाहिए। क्या बोल रहा हूं? कस्टम जो है वह कानून से संगत होना चाहिए। अगर कोई कस्टम लॉ से संगत नहीं है तो उसे कहीं ना कहीं धीरे धीरे खत्म किया गया है। एक और केस आया था लक्ष्मीबाई वर्सेस भगवंत बुआ, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए अब बात करते हैं modern sources of Hindu law. These are the ancient sources. I hope आप सभी को एंशिएंट सोर्स में कहीं दिक्कत नहीं आएगी। एक बार आप सभी लोग जाग जाइए और बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, तो आगे की क्लास चलेगी। जल्दी से बता दीजिए दोस्तों कि हाँ अब हमको कोई दिक्कत नहीं है सर, यहां तक तो प्रॉपरली चलता हुआ आ रहा है। क्लियर सभी को? Very good. चलिए अब फटाफट क्लियर करते हैं आगे की चीजों को। अब देखो जो आपका मॉडर्न सोर्स है hindu law का, उसके बारे में जानकारी करते हैं। There are three modern sources. पहला क्या है? Equity, justice and good conscience. दूसरा आपका है judicial precedent. Judicial precedent, I hope पुरानी फाइल दे दी क्या भाई ने, पूर्व निर्णय था ये, प्लीज वेट, चेक कर लेता हूं शायद, हाँ नहीं नहीं सही है। चलिए, तो जुडिशियल प्रेसिडेंट को क्या कहते हैं? पूर्व निर्णय कहते हैं। और इसके अलावा जो तीसरा आपका सोर्स है दो के बाद, वो है लेजिस्लेचर, विधान मंडल, लेजिस्लेशन भी कह सकते हैं। तो इक्विटी, जस्टिस एंड गुड, मतलब hindu law जो आपका है वह मॉडर्न सोर्स से भी बना है। अब मॉडर्न सोर्सेस कौन कौन से हैं? वह आपके equity, justice and equity, justice and good conscience है, समता, न्याय और अच्छे विवेक, इस पर या सद सदविवेक पर डिपेंड करता है। दूसरा जुडिशियल प्रीसीडिंग मतलब पूर्व निर्णय पर डिपेंड करता है। तीसरा लेजिस्लेचर पर डिपेंड करता है। अब इनमें से एक एक को हम खत्म करते हैं। आइए, अब हमारा इजी इजी चीज आ गया। जुडिशियल प्रीसीडेंट मतलब न्यायिक पूर्व निर्णय क्या होते हैं। आर्टिकल अगर आप बता दोगे तो मेरा जी खुश हो जाएगा। जुडिशियल प्रीसीडेंट से संबंधित कौन सा आर्टिकल है? सारे स्टूडेंट से मेरा इंतजार है, जल्दी से बताइएगा। हाँ फटाफट।
भाई जुडिशियल प्रेसिडेंट जो है वह सुप्रीम कोर्ट के से संबंधित है, सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों को फॉलो किया गया सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के द्वारा। तो मैं ये बोलना चाहता हूं यह संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है। चलिए आप लोग का मैसेज में इंतजार रहेगा जब तक मैं आगे बढ़ता हूं। It means it means the judicial decisions over any disputed or future similar disputed matters. मतलब जुडिशियल प्रेसिडेंट का मतलब क्या हुआ, जो भी पास्ट में केसेस को डिसाइड किया गया, क्या कह रहा हूं, जितने भी केसेस पास्ट में थे जिनको डिसाइड कर दिया गया, उन केसेस को बाद में एक मिसाल के तौर पर, एक पॉइंट के तौर पर लिया गया, उनको ही क्या बोला गया, judicial precedents. For example supreme court ने इस मामले में यह निर्णय दिया, उस मामले को ले लो, they are known as judicial precedent, न्यायिक पूर्व निर्णय। ठीक है, ये थोड़ा सा गड़बड़ है, चलो मैं इसको करेक्ट कर देता हूं। ठीक है, इसको मैं करेक्ट कर देता हूं, लिखिएगा। जुडिशियल प्रेसिडेंट का मतलब कहता है it means the judicial decision over any disputed matter over any, ये हटा दीजिए, कहां कहां से टाइपिस्ट खोद खोद के लेके आया है, यहां से आया एक अक्षर, यहां से लिया एक अक्षर, वहां से लिया, ठीक। तो it means the judicial decisions over any disputed matters, ये भी हटा दीजिए। मतलब जितने भी डिस्प्यूटेड मैटर थे उस पर यह एक क्या है, जुडिशियल डिसीजन है। चलिए इसको लीजिए, इसका अर्थ है किसी भी विवादित मामले पर न्यायिक निर्णय जो भविष्य में समान विवादित मामलों के निपटारे के लिए दिशा निर्देश होगा। मतलब समझ गए, समान मामले के लिए, हाँ हिंदी वाला ठीक है ना, देखो ना, मतलब जुडिशियल न्यायिक पूर्ण निर्णय का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है किसी भी विवादित मामले पर न्याय निर्णय जो, और कौन से न्याय निर्णय, जो भविष्य में समान विवादित मामलों के निपटारे के लिए दिशा निर्देश होगा। मतलब समान मामले जो, जैसे मान लीजिए पहले डिवोर्स के मामले में डिसीजन आया, अब वही डिसीजन को फॉलो किया गया दूसरे डिवोर्स के मामले में, यही जुडिशियल प्रेसिडेंट है। आगे की बात देखिएगा, इसके बाद लिख रहा है जनरली, ठीक है, जनरली क्या हुआ, इसको मैं यहां लिख देता हूं, कोई बात नहीं। Generally the decisions of Supreme Court, High Court, Privy Council have the effect of precedent over the subordinate courts. बस ये हो गया इसका मीनिंग।
कि जनरली क्या होता है, जो डिसीजन होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के, प्रीवी काउंसिल के, प्रीवी काउंसिल के भी डिसीजन सब पे बाइंडिंग होते हैं, have the effect of precedent. ये प्रीसीडेंट का पूर्व निर्णय का काम करते हैं किस पे, ओवर the subordinate courts. इनको ही जुडिशियल प्रेसिडेंट बोला गया। आगे की बात, एक केस आया था पुंडुरंगा का, पांडुरंगा का, पांडुरंगा कालू, कालू पाटिल बनाम महाराष्ट्र राज्य दो हज़ार दो। Decision of Privy Council is binding over all high courts provided that it has not been overruled by the Supreme Court. यही चीज मेरे मन में भी थी और यहां पे आ भी गया। इसको इंपॉर्टेंट मार्क करो, इसका मतलब क्या है। पांडुरंगा वाले केस में यह बोला गया, देखो प्रीवी काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट एक ही है, प्रीवी काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट एक ही है, लेकिन पहले ब्रिटिशर्स प्रीवी काउंसिल करते थे, जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो प्रीवी काउंसिल हटकर इनका नाम हो गया सुप्रीम कोर्ट, और एक सुप्रीम कोर्ट है हमारे भारत देश का। अब कोई डिसीजन अगर इसने दिया है ये भी इक्विवेलेंट है किसके, सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने प्रीवी काउंसिल के डिसीजन को पलट दिया तो बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट पलट सकता है और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन हमेशा बाइंडिंग माना जाएगा। तो इसीलिए इसने ये वर्ड लिखा कि decision of Privy Council is binding over all high court provided that it has not been overruled by the Supreme Court. बस ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ओवररूल्ड नहीं होना चाहिए। एक और केस है Luhar Amritlal versus Doshi Jayantilal nineteen sixty Supreme Court. ये क्या कहता है, in this case Supreme Court held that the judicial decisions have become part of Hindu law. इस केस में भी ये माना गया भाई जो जुडिशियल डिसीजंस आए हैं प्रेसिडेंट्स, उनको hindu law का एक पार्ट माना जाना चाहिए। जितने भी सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिए हैं they are part of Hindu law. अब देखिए आगे की बात, इसको काट दीजिए एक बार। Judicial decisions have modified and supplemented the Hindu law and they have emerged uh, emerged भाई ये क्या कर दिया, चलिए बड़ा गड़बड़ किया है आज टाइपिस्ट ने, और पीला भी कर दिया है कि चलिए समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखा है। चलिए मैं आपका सही करवा देता हूं, एक थर्टी सेकेंड्स का वक्त दे दीजिए। हम्म हिंदी में बता देता हूं, ठीक है, हिंदी में बता देता हूं, हिंदी देख लीजिए। न्याय निर्णयों ने हिंदू कानून को संशोधित और पूरक किया, मतलब judicial decisions have modified and and supplemented the Hindu law. यहां तक ठीक है बिल्कुल, कि जो जुडिशियल डिसीजंस थे उन्होंने hindu law को कंप्लीट किया। And they have emerged an important source of present Hindu law. ये सोर्स होना चाहिए साथियों, यस और no. They have emerged an important an important source of present Hindu law. जो ये जुडिशियल डिसीजंस होते थे उनको प्रेजेंट टाइम में, हाँ देखिए सुनिए बात को, जो प्रेजेंट टाइम होता है दोस्तों, प्रेजेंट टाइम का जो hindu law है उसका इंपॉर्टेंट सोर्स जुडिशियल डिसीजंस को माना गया। आपको बता दूं, हाई कोर्ट के अधिकतर मामले सेवेंटी परसेंट केसेस में सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के लैंडमार्क जजमेंट्स को फॉलो करके ही निर्णय दे दिए जाते हैं। तो ये बात सही लिख रहा है। आगे की बात, दूसरा सोर्स क्या है? लेजिस्लेशन। लेजिस्लेशन का मतलब क्या होता है साथियों? विधान। लेजिस्लेशन का मतलब क्या होता है? विधान। अब विधान क्या है सर? प्लीज बैक, क्या हो गया ये देख लीजिए। अब देखिए लेजिस्लेशन का मतलब होता है विधान। Most of the subjects of Hindu law has been has been codified today होना चाहिए, हैज बीन कोडिफाइड टुडे। आज बर्डन भी बहुत था, कोई बात नहीं, कोडिफाइड टुडे। क्लियर सभी को? बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, most of the subjects of Hindu law has been codified. For example, शादी को कोडिफाइड कर दिया गया कि नहीं किया गया, बताइए जरा। विवाह को कोडिफाइड कर दिया गया, लेजिस्लेशन मतलब कानून बन गया, समझे कि नहीं समझे? तो लेजिस्लेशन का मतलब जो कानून हमारे बन चुके हैं, the acts, acts का मतलब अधिनियम, उनको लेजिस, वो भी हमारे डेवलपमेंट में काम आए hindu law के। देखिए हिंदू विधि के अंदर अधिकांश विषयों को संहिताबद्ध कर दिया गया है। Example of such laws are this, that is first Hindu marriage act उन्नीस सौ पचपन, अभी आपके कोर्स में है, पढ़ेंगे आप लोग। hindu succession एक्ट आपके कोर्स में, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, ये भी कोडिफाइड हो गया। Hindu minority and guardianship act nineteen fifty six भी कोडिफाइड हो गया। Caste and the caste disabilities and removal act, जाति विकलांगता या अधिनियम निष्कासन जो भी है। हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट अठारह सौ छप्पन, जो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट था वो भी बना। Prevention of child widow act nineteen twenty nine. These are the few examples of legislations. मतलब इस तरह के कई कानून अब बन चुके हैं जो modern source of Hindu law में काउंट होते हैं। आगे की बात, अब तीसरा इंपॉर्टेंट सोर्स है equity, justice and good conscience. क्या कह रहा हूं? Equity, justice and good conscience. आज सिर्फ हम लोग Sources ही कर पाएंगे क्योंकि आगे वापस से एक और यूट्यूब क्लास है साढ़े छह बजे, तो मैं आपको आगे का जो schools of hindu law है वो मैं कल डील करूंगा, ठीक है। अब देखिएगा equity, justice and good conscience मतलब क्या होता है? इक्विटी का मतलब समता, ये भी आप लिख सकते हैं, समता, न्याय और सद्विवेक। अच्छा विवेक को सद्विवेक is the proper word. अब इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? The subject over which there is lack of how the principle of equity, justice and good conscience should be applied होना चाहिए, ठीक है, should be apply. मतलब जिस विषय पर, इसको मैं सही कर देता हूं, मुझे पता था आज गलती होगी ही, चलिए इसको मैं सही कर देता हूं, आप नोट्स में भी अपने करेक्शन कर लीजिएगा साथियों, थोड़ा सा मैनेज करिएगा आज मेरे साथ। हम्म इसीलिए आज मैं पता है प्रिंट सब के लेके आ गया कि क्या पता कुछ भी नहीं मिले। आज की हिंदी मेरा नहीं है, किसी को गलती से दे दिया था, उन्होंने ही पूरी हिंदी करी है इसकी और पूरा हिंदी कर दिया है। चलिए equity, justice and good conscience की बात कर लेते हैं। The subject over which there is lack of law, there is lack of law, इसको एल कर दीजिए, there is lack of law, the principle of equity, justice and good conscience should be apply. मतलब जहां पर कानून की कमी है, नहीं तनसुख सर की नहीं है <laughs> ऐसे मत करो, ठीक है, सर की हिंदी फिर भी अच्छी है, ऐसा नहीं। The subject over which there is lack of law, the principle of equity, justice and good conscience should be applied. मतलब ये पॉइंट क्या कह रहा है, जहां पर कानून का निर्माण नहीं हुआ, लैक ऑफ लॉ है, अगर कहीं कानून का निर्माण नहीं है, कानून की आ, कमी है, तो वहां पर क्या होगा दोस्तों, वहां पर इक्विटी, जस्टिस और गुड कॉन्साइंस का यूज किया जाएगा। अरे एक्चुअली जब यही गलत है जिसकी हिंदी भी गलत आएगी, इसको हटा दीजिए ना, पढ़ समझ लो ना भाई कुछ चीजें, एक एक लाइन की हिंदी अब थोड़ा समझिए <laughs> समझे थोड़ा सा, जब ये गलत हो गया तो इसका ट्रांसलेशन गलत ही आएगा। तो क्लियर बात है कि ऐसे सब्जेक्ट जहां पर लॉ की कमी है वहां पर अच्छे विवेक का यूज करो, इक्विटी। अब समझो जहां पर ट्रांसलेशन गड़बड़ है तो आप वहां पर क्या करेंगे, आप अपने अच्छे विवेक, न्याय और समता का यूज करिए। ओके, आगे की बात, equity means the principles और rules emerging in the court of administration of justice. मतलब समानता का अर्थ न्याय प्रशासन के न्यायालय में उभरने वाले सिद्धांतों या नियमों से हुआ है। ठीक है, आगे की बात, चलिए एक केस है आपका गुरुनाथ वर्सेस कमलाबाई, इसको आप जरूर इसको यूज करिएगा। ये मैं आपको स्लाइड हट जाता हूं, इसको आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट। ये इक्विटी, जस्टिस और गुड कॉन्साइंस से संबंधित ही कानून है। ठीक है, इसको इस केस में यही बोला गया था कि these are the these has a source of law, मतलब जो इक्विटी जस्टिस कॉन्साइंस है सुप्रीम कोर्ट ने इसको सोर्स ऑफ लॉ माना था। चलिए आज के लिए इतना ही, एंड I hope आप सभी को थोड़ा बहुत दुविधाओं के साथ समझ में आया होगा, टाइपिंग एरर्स के साथ, लेकिन आ, मैंने आप सभी को पूरा कोशिश किया है कि इसे कहते हैं दोस्तों मेंस की स्टडी। अगर आप लोग ऐसे पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो मानिए आप लोग कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं साथियों, है ना। आप लोग कई लेक्चर्स देखेंगे यूट्यूब पर, वो लेक्चर्स बहुत शॉर्ट में हैं बट काम नहीं आएंगे जीवन में, क्योंकि क्वेश्चन कैसे आता है मेंस का मैं आप सभी को बताना चाहूंगा। मेंस का क्वेश्चन आता है Sources ऑफ लॉ के बारे में बताइए, तब तो आप शॉर्ट में चलिए। लेकिन मेंस में फिर एक और गड़बड़ कर रहा है, ये क्या कर रहा है दूसरा कि, कि Ved Vedas an important source of law explain. अब बताओ क्या करोगे? अब वेद को तो पढ़ने पड़ेंगे थोड़े बहुत, अब ये तो कह नहीं सकते एग्जाम में सर हम कोई ऋषि मुनि थोड़ी ना जो वेद पढ़ेंगे। इसलिए मैंने इन सबको लिया कि अब ये क्वेश्चन ना पूछ के एग्जामिनर एक एक पॉइंट पर क्वेश्चन पूछना चालू कर दिया है। तो you have to consider for your mains exam, आप सभी को प्रिपेयर करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए आगे की बात, कुछ इंफॉर्मेशंस मैं आप सभी को दे देता हूं, उसको भी आप लोग जान लीजिए। इंफॉर्मेशंस क्या क्या हैं। कल आपकी schools of hindu law पढ़ाऊंगा और कुछ क्वेश्चंस भी लेके आऊंगा आपके लिए। हाँ जी, आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं, मेरे नाम से टेलीग्राम चैनल है, उस पर आप कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। अब चलिए, mains batch for U P and Chhattisgarh judiciary, March पच्चीस दो हज़ार तेईस से बैच स्टार्ट है, थ्री मंथ्स का है। LINKING रेगुलर बैच आप सभी का है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड बिहार रैपिड बैच है, linking batch for G G S prelims है, ठीक है। अब आप सभी के आप LINKING Code यूज करके चौदह अप्रैल तक जो कि वैलिड है ये कोर्सेज ले सकते हैं, जहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा आपको ऑल Unacademy Subscription पर, ठीक है। एक रैंक एनहांसमेंट प्रोग्राम भी है पंजाब मेंस के लिए, इसको भी आप देख लीजिएगा। एंड सारथी बैच भी आपका एक आया है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। फीचर्स है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, रिसेंट LINKING अचीवमेंट्स हैं। एंड स्पेशल क्लास आपको बता देना चाहता हूं, आज आपकी एक स्पेशल क्लास भी रखी गई है। कितने बजे? दस बजकर पंद्रह मिनट पर आपको हिंदू मैरिज एक्ट, क्या कह रहा हूं, हिंदू मैरिज एक्ट पर पचहत्तर एम सी क्यू का एक टेस्ट है आपका, मॉक टेस्ट, उसको आप जरूर चेक करिएगा। इसी मॉक टेस्ट को फ्री क्लास बोलते हैं, जिसको आपको यहां पर क्या कहा जाता है, यहां पर आपको कहा जाता है इंटरेक्ट, यहां पर स्पेशल क्लास के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर पोल्स आपको मिलेंगे, interactive classes, raise hand, never miss class, lecture notes, any time anywhere facilities provide की जाएंगी। फिर प्लस में आपको six twelve eighteen twenty four months के कोर्सेज हैं, आइकॉनिक में six twelve twenty four months के कोर्सेज हैं, जहाँ LINKING Code यूज कर Subscription ले सकते हैं। प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structure courses है। आइकॉनिक में आप सभी को personal guidance, study plan, test classes और एक्सपर्ट्स की गाइडलाइन प्रोवाइड की जाएगी। यस, अनअकैडमी एप्लीकेशन पर आपको मिलेगा। हाँ, कोई भी आपको इनअप्रोप्रिएट कंटेंट लगता है तो आप उसकी भी रिपोर्ट कर सकते हैं कि भैया इससे तो हम सहमत ही नहीं है, बड़ा गजब हो गया हमारे साथ, राइट। तो उसे कहते हैं बग्स बाउंटी के माध्यम से आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं। तो साथियों आज के लिए इतना ही, मैं anoop upadhyay आप सभी से विदा लेता हूं। थोड़ा बहुत मैंने आप सभी के साथ I hope न्याय किया होगा। हाँ सर प्लीज बता दीजिए क्या बताना है भाई।
आज रात को दस बज के पंद्रह मिनट पर अनअकैडमी एप्लीकेशन पर फ्री क्लास है, जिसे आप जिसका लिंक आपको ग्रुप में शेयर कर दिया गया है, वापस से कर दिया जाएगा दस बजे। So you can join that, test कीजिए और आगे बढ़िए। कल मिलते हैं फिर से schools of hindu law के साथ। Bye bye, take care, have a nice day. सभी को मेरी तरफ से जय हिंद एंड जय भारत। Thank you.